परिमित सुख ज्ञानमृतम्। ॐ शांति शांति शांति। नारायण, कहाँ से चलेगा? न,
One thirty two.
Two two thirty two न च प्रश्नेन।
One thirty. अच्छा ठीक। भामती में ना?
हाँ जी।
भामती में।
हाँ जी भामती।
आकाशस्तलिंगात, ये सूत्र है। आकाश है ना, इस लोक की क्या गति है, ऐसा पूछा। इस लोक की गति, इस लोक का आश्रय क्या है, ये पूछा। उत्तर दिया आकाश इति हुवाच, ये आकाश है, आकाश से क्या लेना चाहिए, ये प्रश्न हुआ। तो सिद्धांत के अनुसार आकाश परमात्मा है। आकाश शब्द का अर्थ यहाँ पर भूताकाश नहीं है, है ना। <clears throat> अच्छा, उसके बाद न च प्रश्नेन पूर्व पक्ष रूपेण अनवस्थिते ननवस्थितार्थेन उत्तरम व्यवस्थार्थम न शक्यम नियंतुम इति युक्तम। तो ऐसा है, पूर्व पक्षी कहता है कि भाई देखो, प्रश्नेन पूर्व पक्ष रूपेण, तो प्रश्न तो पूर्व पक्ष हुआ है ना, पूर्व पक्ष रूप जो प्रश्न है, तो प्रश्न तो अनवस्थित है, प्रश्न तो हाँ, प्रश्नों में तो निश्चय नहीं है ना, है हाँ
महाराज हमारे में अव्यवस्थित लिखा हुआ है।
क्या?
अव्यवस्थित लिखा है हमारे पाठ में।
अच्छा, और क्या लिखा है?
अव्यवस्थी अव्यवस्थी।
व्यवस्थित अव्यवस्थित।
अव्यवस्थित,
हाँ।
हाँ वो भी चलेगा, अनवस्थित कहो चाहे अव्यवस्थित कहो, कोई बात नहीं।
ठीक है महाराज।
हम्म, ठीक है। तो व्यवस्थित नहीं होता है ना, तो प्रश्न है वो, प्रश्न पूछ रहा है वो कि आकाश बोले ये नहीं, इस लोक की क्या गति है, इस लोक की गति क्या है, उनको तो निश्चय नहीं ना है इस लोक की गति क्या है, नहीं जानता तब ना पूछ रहा है। इसलिए प्रश्न क्या हो गया, व्यवस्थित नहीं है, अव्यवस्थित है वो। समझ में आ गया नहीं आ गया? हम्म। इसलिए जिसका अर्थ, जिस प्रश्न का अर्थ व्यवस्थित नहीं है, निश्चित नहीं है, ऐसे प्रश्नों को कहेंगे अव्यवस्थित अर्थ हो गया ना। ऐसे प्रश्न हुआ, उसके अनुसार उत्तरम व्यवस्थितार्थम है ना, उत्तर तो, उत्तर तो व्यवस्थित होता है, उत्तर तो व्यवस्थित होता है ना, उत्तर तो निश्चित है।
इसलिए व्यवस्थितार्थम नियंतुम न संख्यम, ऐसा नहीं ले सकते, है ना? हाँ अनिश्चित वाला अर्थ को, अनिश्चित अर्थ वाले प्रश्नों को लेकर के निश्चित अर्थ वाला उत्तर नहीं ले सकते, इति न च युक्तम, ऐसा लगाना। ऐसी बात नहीं है, अर्थात होता है। प्रश्न तो क्या है? हाँ प्रश्न के विषय में तो निश्चित नहीं होता है, लेकिन उत्तर में तो निश्चित होता है है ना? इसलिए क्या हुआ, आगे देखो कि तन निमित्त क्या कह रहे हैं, तन्निमित्ता तन्निमित्तानाम अज्ञान संशय विप विपर्यासानाम अनवस्थाने अपि तस्य स्वविषये व्यवस्थानान। ऐसा पाठ है ना भाई? हम्म, ऐसा पाठ है, क्या कह रहे हो?
तस्य तस् तस्य स्वविषये।
हाँ, तस्य स्वविषय ठीक है। देखो तन निमित्त नाम सिद्धांत का कहना है, देखो ऐसा है, वो प्रश्न पूछ रहा है इस लोक की क्या गति है, इस लोक की गति क्या है, गति मतलब आश्रय, आश्रय के विषय में तो उनको निश्चय नहीं है। क्या जिसके विषय में पूछ रहा है कि इस लोक की क्या गति है, पूछने वाले को तो निश्चय नहीं है, हाँ, लेकिन प्रश्न तो निश्चित है। क्या किसके विषय में पूछ रहा है वो? इस लोक क्या, हाँ, उसमें कोई संशय है क्या?
इस लोक के विषय
इस प्रश्न का जो उत्तर है, इस लोक के जो आश्रय कौन, आश्रय के विषय में तो नहीं है, ज्ञान नहीं है उनको, लेकिन प्रश्न जो पूछ रहा है इस लोक के विषय में जो पूछ रहा है, ये तो निश्चय है उनको के निश्चय नहीं तो पूछेगा कैसे फिर?
निश्चय
<laughs> ये बोलते देखो, तन निमित्ता नाम, प्रश्न का निमित्त क्या होता है? प्रश्न का निमित्त होता है अज्ञान, है ना? ये लोक का आश्रय क्या है नहीं जानता हो, अज्ञान हो जानता नहीं, अथवा संशय हो, अथवा क्या हो विपर्यास हो, है ना? इसलिए प्रश्न का निमित्त तो अज्ञान संशय आदि होते हैं। इसलिए अनवस्थान अपि ये निश्चित न होने पर भी तस्य स्व विषय व्यवस्था नाम, तस्य मतलब क्या प्रश्न, प्रश्न के विषय में तो उनको निश्चित है, इस लोक की क्या गति है इसमें तो वो निश्चित है उनको, क्या है लोक के विषय में, हाँ लोक के विषय में तो पूछ रहा है ना, ये उनको निश्चित है कि नहीं?
जी है निश्चय।
ये लोक की क्या गति है वो उनको निश्चित नहीं है, ठीक है। हाँ, लोक के विषय में जो पूछ रहा है वो तो निश्चित है ना, ये कहने का मतलब। भावार्थ समझ में आ रहा है नारायण?
थोड़ा डिफ़िकल्ट लग रहा है महाराज आज।
क्या है?
थोड़ा कठिन लग रहा है।
कठिन काय को लगेगा? <laughs> भाई प्रश्न पूछ रहा है, जैसे मान लीजिए इस सामने कोई वस्तु रखी है, सामने कोई वस्तु, हाँ, ऐसे गणित ले लो ना, गणित ले लो, दो गुना दो कितना होता है वो पूछ रहा है। हाँ, नींद ना अब तुमको, दो गुना दो पूछ रहा है कि कितना होता है, उत्तर उनको पता नहीं, लेकिन दो गुना दो के विषय में जो पूछ रहा है वो निश्चित है कि नहीं? क्या?
वो निश्चित है।
हाँ, दो, दो, दो में दो गुना करने पर ये निश्चित है कि नहीं उनको? उत्तर क्या है उनको निश्चित नहीं है।
प्रश्न निश्चित।
प्रश्न तो निश्चित होता है, पूछने वाले को तो प्रश्न निश्चित ही होता है कि मतलब किस प्रश्न के विषय में पूछ रहा हूं मैं, ये सबको निश्चित होता है। <laughs> ये तो पूछेगा कैसे फिर? प्रश्न के विषय में किसी को भी संशय विपर्य कुछ नहीं होता है, उत्तर के विषय में तो होता है। अब समझ में आ गया राजू, ये कहना <laughs> ऐसा है।
हाँ महाराज ये भी स्पष्ट हो गया।
हर एक व्यक्ति को अपने प्रश्न के विषय में निश्चय रहता है, उत्तर नहीं जानता है, ये कहने का अभिप्राय। इसलिए बोलते हैं तस्य स्व विषय व्यवस्था नाम, प्रश्न अपने विषय में निश्चित होता है वो, <clears throat> ये तो पूछेगा नहीं वो। देखो आगे लिखे, देखो अन्यथा, अन्यथा उत्तरस्य अनालंबनत्व आपत्ति, तब से उत्तर ही नहीं होगा फिर। क्या प्रश्न करने वाले को निश्चित नहीं तो उत्तर कैसे देगा फिर वो? <laughs> उत्तर दे, उत्तर नहीं हो पाएगा फिर। अन्यथा उत्तर से अनालंबनत्व, उत्तर के लिए कोई आधार ही नहीं मिलेगा फिर, किसके विषय में वो फिर उत्तर देगा? वो उत्तर ही नहीं दे सकता वो। बात समझ में ऐसे बोल रहे हैं। और वैधिकरण्य आपत्ति, हाँ, प्रश्न कुछ दूसरा पूछ रहा फिर उत्तर फिर कुछ दूसरा देगा फिर, है कि नहीं? प्रश्न उत्तर का विषय तो एक ही होता है, जिसके विषय में प्रश्न होता है उसके विषय में क्या होता है? उत्तर होता है। हो गया कि नहीं? हम्म, प्रश्न और उत्तर में वैधिकरण नहीं होता है, विरुद्ध अर्थ वाला नहीं होता है। यद विषय का प्रश्न तद विषय का उत्तर, ऐसा होता है। <clears throat> ऐसा। अपिच उत्तरपि बहु असमंजसम, है ना? उत्तर में भी क्या है फिर, फिर बहुत असमंजस्य आ जाएगा, फिर सामंजस्य बैठेगा नहीं फिर, <clears throat> है ना?
जी।
अच्छा कैसे? ये देखो, क्योंकि तथा ही सर्वाणि हवा इमानि भूतानि आकाशादेव समुत्पद्यन्ते।
सभी भूतों की उत्पत्ति आकाश से है, ये बता दिया। और सर्व शब्द यहाँ पर सर्व शब्द है ना, सभी भूतों सर्व शब्द कथमचित अल्प विषयो व्याख्येय। फिर किसी अल्प विषय को व्याख्यान करे मतलब सभी भूतों को न ग्रहण करे। भूत कितने होते हैं? भूत पाँच होते हैं ना, मतलब सभी भूतों को ग्रहण न करे सर्व शब्द, कुछ विषय ग्रहण करे। हाँ पृथ्वी को, जल को, तेज को, वायु को, है ना? हाँ कथमचित अल्प विषय व्याख्येय। एवं एवकार भी दे दिया, आकाशादेव समुत्पद्यन्ते। यहाँ पर एवकार भी एव शब्द एव शब्द निश्चय में होता है। एवं एवकारोपि असमंजस, है ना? यदि यहाँ पर अल्प अल्प विषय को यदि लेंगे तो क्या होगा फिर? आकाशादेव, आकाश ही उत्पत्ति, ये भी सामंजस्य नहीं बैठेगा। अच्छा। न खलु अपाम आकाश एव कारणम, अपितु तेजोपि। ये देखो, जैसे आकाश ही कारण होता है क्या? जल का। क्या लिखा है? न खलु अपाम आकाश एव कारणम अपितु तेजोपि। देखो, जल का कारण आकाश है कि तेज भी है? क्या कह रहे हो? आकाश से वायु वायु से तेज तेज से जल तो जल का कारण कौन हुआ? केवल आकाश है?
नहीं तेज भी
प्रश्न ये उठ रहा है कि यहाँ पर कहा आकाशाद एव, ठीक है ना? क्या?
आकाश
यदि आकाश को यदि कारण कहोगे जगत का तो केवल आकाश से ही कहा, है? तो आकाश शब्द का यदि भूताकाश कहेंगे तो फिर सामंजस्य बैठेगा नहीं, क्योंकि जगत का कारण तो आकाश नहीं होगा, ठीक है नहीं? तेज भी होता है, कौन? तेज भी होता है, वायु भी होता है, हैं? इसलिए आकाशाद एवं कहने से भूताकाश को नहीं ले सकते, ये सिद्धांत का कहना है। हाँ तब तो सामंजस्य बैठेगा नहीं, क्यों नहीं बैठेगा? अब कह रहे देखो, न खलु अपाम आकाश एव कारणम, जल का कारण केवल आकाश नहीं होता है, अपितु तेजो अभी तेज भी होता है, हो कि नहीं? एवं अन्नस्यापि न आकाशम एव, अन्न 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 कौन? अन्न मतलब पृथ्वी, अन्न शब्द का अर्थ पृथ्वी। देखो पृथ्वी का कारण यदि भूत भूत पदार्थ को कहोगे तो केवल आकाश नहीं होगा भूताकाश, न आकाशम एव कारणम अपितु पावक पाथसी अपि।
पावक किसको बोलते हैं? हम्म पावक किसको बोलते हैं?
अग्नि अग्नि।
अग्नि को बोलते हैं पावक। और पाथस पाथस किसको बोलते हैं? जल को। पाथस हो गया जल।
जी पाथस।
पाथस होता है जल। प्रथमाधिवचन हो गया। पावक पाथसी नपुंसकलिंग में, ठीक है? हाँ तो पृथ्वी का केवल आकाश नहीं होता है, अग्नि भी होता है, जल भी होता है, वायु भी होता है। समझ में आ गया? हाँ इसलिए आकाश शब्द से भूताकाश नहीं ले सकते। ये जो उत्तर दिया था आकाश से ही उत्पत्ति, तो आकाश कहने से भूताकाश से उत्पत्ति कैसे बैठेगी फिर? सामंजस्य बैठेगा नहीं। किस शब्द का? एव शब्द का। लेकिन जब परमात्मा कहेंगे तो सामंजस्य बैठ जाएगा। सबकी उत्पत्ति तो परमात्मा से है ही वो, मूल कारण तो परमात्मा ही है। ये कह रहे हैं यहाँ पर मूल कारण विवक्षायाम, मूल कारण में यदि विवक्षा हम करेंगे, कहाँ से सबकी उत्पत्ति, ये तात्पर्य है। मतलब मूल कारण कौन है? तो मूल कारण में यदि हाँ, विवक्षा करेंगे तो वो कौन होगा मूल कारण? परमात्मा होगा, और कोई मूल कारण है ही नहीं। मूल कारण विवक्षायाम तो ब्रह्मणि एव अवधारणम समंजसम। अवधारण कौन? सुनते नहीं भाई?
अवधारण।
अरे अवधारण को विषय करने वाला शब्द कौन? एव। आकाशाद एव समुत्पद्यन्ते। ये जो एव शब्द, ये हो गया अवधारण। समझ में आया? आकाशाद एव समुत्पद्यन्ते कहने से आकाश शब्द से यदि मूल कारण में यदि विवक्षा करेंगे, मूल कारण कौन? जगत का ब्रह्मा। तब जाकर के आकाशाद एव एव शब्द बैठेगा ठीक से। भूताकाश कहेंगे तो बैठेगा नहीं फिर, क्योंकि जगत का कारण केवल भूताकाश नहीं होता है, हाँ, जल भी होता है, तेज भी होता है, होता है कि नहीं? मतलब पंच महाभूत होते हैं। हम्म, इसलिए कह रहे हैं। आगे लिखे इसी बात को, असमंजसन तो भूताकाश है, भूताकाश में तो सामंजस्य बैठेगा नहीं, और समझ वाला क्या है, सामंजस्य नहीं बैठेगा, है ना, हम्म, घटेगा नहीं। और सामंजस्य का अर्थ है घटेगा नहीं, युक्ति युक्त नहीं। ठीक है। एवं सर्वेषां भूतानां लयो ब्रह्मणे, लय में यदि विचार करेंगे तो सभी भूतों का लय कहाँ पर होता है? परब्रह्म में। ब्रह्म जो उपादान है तो लय का भी वही होगा स्थान, ठीक है ना। उत्पत्ति का जो हेतु होता है, लय का हेतु भी होता है। ये तो वायुमानी भूतानि जानते, ये न जाता न जीवंती अत्प्रयंती अभिसंविशंति, लय का भी वही हेतु होता है। ये लिखा ब्रह्मणि एव एवं सर्वेभ्यो ज्यायस्त्वं ब्रह्मण एव।
है ना? और सबसे ज्यायस्त्व मतलब क्या? उत्तर उत्तर उत्कृष्ट। ज्यायस्त्व मतलब क्या? उत्कृष्टत्व। उत्कृष्ट तो ब्रह्म ही है, सबसे श्रेष्ठ तो ब्रह्म ही है, क्योंकि सबका कारण है वो, अविनाशी है वो, ठीक है ना? एवं परमायनम ब्रह्म एव, और सबका परम आश्रय भी परम ब्रह्म ही है। इसलिए परम अयनत्व भी ब्रह्म में घटेगा, और ज्यायस्त्व जो धर्म है, वह उपास्य धर्म है, ये भी ब्रह्म में ही घटेगा, अन्यत्र नहीं घटेगा। तस्मात् सर्वेषां लोकानाम इति प्रश्न उपक्रमात्, क्योंकि प्रश्न पूछा ना क्या कि सभी लोगों की क्या गति है, ये पूछा कि नहीं? हाँ, ये पूछा था। हम्म, अच्छा, और आगे हम्म, ठीक है। <clears throat> सर्वेषां लोकानाम इति प्रश्न उपक्रमात्, उपक्रम किया कि सभी लोगों का आश्रय कौन है, और उत्तरे च तत्तत् असाधारण ब्रह्म गुण परामर्शात् पृष्ठायाश्च गतेः परम अयनम इति असाधारण ब्रह्म गुण उपसंहारा। उत्तर में दिया तत्तत् असाधारण जो ब्रह्म का गुण, तत्तत् असाधारण में क्या ब्रह्म का असाधारण गुण, असाधारण उसी को कहते हैं जो केवल उसी में रहे, अन्यत्र न रहे, है ना। जायस्त्व है और परम आश्रयत्व है, ये जो धर्म है ये कहाँ पर घटेगा? केवल परमात्मा में घटेगा, अन्यत्र घटेगा नहीं। ऐसे गुण का परामर्श से, हाँ, जो पूछा था, क्या पूछा था कि इस लोक की क्या गति है, आश्रय कौन है, पृष्ठायाश्च गते है परम अयनम। ये जो परम अयनत्व जो है ये गुण है, किसका गुण है? परमात्मा का। उपास्य ब्रह्म है, परमात्मा का उपास्य ब्रह्म का गुण कौन होगा? परम अयनत्व। ऐसा उपसंहार भी कर दिया, उपसंहारात, है ना। इसलिए भूयसीनाम श्रुतीनाम अनुग्रहाय त्यजेद एकम कुलस्यार्थे इतिवत् हाँ, वरम आकाश पदमात्रम असमंजस्तम अस्तु। देखो यद्यपि आकाश शब्द का मुख्यार्थ कौन है? भूताकाश होता है, फिर उसको छोड़ना पड़ता है, मुख्यार्थ को छोड़ना पड़ता है। अनेक श्रुतियों का, अनेक श्रुतियों को क्या करने के लिए, सामंजस्य बनाने के लिए रखा, सामंजस्य करने के लिए भूयसी नाम श्रुति नाम अनुग्रह, बहुत सारी श्रुति हुई है ना, कि आकाश देव समुत्पद्यन्ते, है ना, और सबका परम आश्रय है, हैं, और सबसे जाय है, श्रेष्ठ है, है ना, ऐसा कहा था ना, जायन पृथिव्या, जायन अंतरिक्ष, जायान दीवो, जायान एभ्य लोकेभ्य, ऐसा कहा था कि नहीं। और आकाशो हवा एभ्यो जायान आकाश परायणम, आकाशम प्रत्यस्तम, ऐसे बहुत सारी श्रुतियां हुई, ठीक है ना। <clears throat> ऐसा इसलिए अनेक श्रुतियों को सामंजस्य करने के लिए एक आकाश का जो मुख्य अर्थ भूताकाश है उसको क्या करना पड़ता है, छोड़ना चाहिए। ऐसा मीमांसा में भी विचार आया, तेजत एकम कुलस्यार्थे, है ना। बहुत लोगों की जो रक्षा होती हो, परिवार की रक्षा होती हो, तो क्या क्या करो, एक को छोड़ दो, कोई बात नहीं। तेजत एकम कुलस्यार्थे, कुल की रक्षा हो तो एक का त्याग करना पड़ता है। ये नियम है, मीमांसा में भी नियम आया, <clears throat> कुमारिल भट्ट ने भी कहा, ठीक है। इतिवत वरम आकाश पदमात्रम असमंजस्त तो मतलब आकाश पद का जो अर्थ है वो कौन, मुख्य अर्थ, आकाश पद का मुख्य अर्थ कौन, भूताकाश।
भूताकाश।
भूताकाश को छोड़ दो, एक अर्थ को छोड़ दो, मतलब मुख्य अर्थ न लो, गौण अर्थ को लो। आकाश का गौण अर्थ कौन, परमात्मा।
परमात्मा।
एतावता ही बहु सामंजस्यम स्यात्, इसलिए ऐसा करने से बहुत श्रुतियों का अर्थ सामंजस्य बढ़ जाता है। इसलिए दुराग्रह तुम न करो, कहने का अभिप्राय। आकाश शब्द का मुख्य अर्थ क्या है,
भूताकाश।
भूताकाश होने पर भी यहाँ पर भूताकाश को नहीं लेना चाहिए, ये बोलते हैं। न च आकाशस्य प्राधान्यम उत्तरे, किंतु पृष्ठार्थत्वात् उत्तरस्य, है ना। जैसे जैस, जिसके विषय में प्रश्न पूछा गया था उत्तर भी उसी के विषय में होगा। क्या सभी लोगों का आश्रय कौन है ये पूछा था, तो सभी लोग कहने से तो आकाश भी आ गया। <laughs> हाँ, आकाश भी जो जिस प्रपंच के अंतर्गत है उसका आश्रय कौन है ये पूछा था उसने।
ऐसा नहीं आकाश को छोड़ करके पूछा था, ऐसा नहीं है। ठीक है, इसलिए लोक सामान्य गतेश्च पृष्ठत्व, ये देखो लिख दिया। लोक सामान्य कहने से कौन आ गया? भूताकाश भी आ गया, उसके विषय में पूछा गया। और उत्तर क्या दिया? परायण, है ना, वो सबका परायण है। विज्ञानम आनंदम ब्रह्म रातिर धातु परायण, वो सबका आश्रय है, परमात्मा ही सबका आश्रय है, है ना। इसलिए कह रहे हैं यहाँ पर परायणमिति तस्यैव उपसंहारात्, जिसके विषय में पूछा गया उसके विषय में उत्तर भी दिया गया। इसलिए उत्तर में और प्रधान अर्थ कौन है? ब्रह्म, ब्रह्म ही प्रधानम। तथा च तदर्थम सत, वो परब्रह्म को विषय करता हुआ आकाश पदम प्रधानार्थम भवति, ये आकाश पद प्रधान अर्थ वाला हुआ। उत्तर का विषय कौन है? परमात्मा ही है, न अन्यथा, अन्य प्रकार से तो घटेगा नहीं। इसलिए तस्मात् ब्रह्म एव प्रधानम आकाश पदेन यह उपासत्वेन उपक्षिप्तम। इसलिए आकाश पद से यहाँ पर मुख्य कौन है? ब्रह्म ही है, प्रधान मुख्य ही, प्रधान ब्रह्म ही है। ऐसा उपक्षिप्त होता है, ऐसे उपस्थापित हो जाता है। इसलिए उपास्य भूताकाश नहीं होगा, तो भूताकाश की उपासना करो तो क्या होगा? भूताकाश की उपासना करें तो क्या मिलेगा हमको? मोक्ष मिलेगा?
नहीं मिलेगा।
हम्म। इसलिए न भूताकाशम इति सिद्धम, इसलिए आकाश शब्द का अर्थ भूताकाश नहीं है, परमात्मा ही ब्रह्म ही है। <clears throat> इसलिए कहा अपीच, हम्म, ये देखो, अपीच अस्यैव उपक्रमे अंतवत् किल ते साम, हम्म, इति अंतवत्व दोषेण शालवत्यस्य इति। क्योंकि शाल्यवत्य ने कहा था, हैं, शाल्यवत्य ने कहा कि ये श्लोक जो है साम का प्रतिष्ठान है, तो उत्तर दे दिया अंतवत किलते साम, तुम्हारा जो साम है, साम मतलब कौन? उद्गीत। साम का एक साम मतलब गान विशेष, उसका एक भाग होता है उद्गीत, और उद्गीत में एक ओंकार शब्द होता है, उस ओंकार शब्द में परमात्मा की उपासना हो रही है, उसको कहते हैं उद्गीत उपासना। ठीक है ना? हम्म, ऐसा है, ये कह रहे हैं यहाँ पर। <clears throat> ठीक है।
क्योंकि शालवत्य ने पूछा था ना कि भाई इस लोक की क्या गति है, इस लोक की क्या गति, ये पूछा था।
क्या कहते
हाँ तो अयम लोक, पहले तो ये लोक कह दिया कि स्वर्ग के क्या, स्वर्ग का आश्रय कौन है, इस लोक है। इस लोक कहोगे तो इस लोक तो क्या है, अंत वाला है कि नहीं? इसलिए उत्तर क्या दिया था, उत्तर ये दिया था, है ना, कि अंतवत किलते साम, ये तुम्हारा साम तो क्या है, अंतवद है, मतलब क्या, हाँ जो विनाशी है। ये कौन कहा था अभी? शालवत्य ने कहा कि शालवत्य ने कहा, एक मिनट रुको, छांदोग्य में आया ना, हम्म, एक मिनट, हाँ, जेवली ने कहा, जेवली ने कहा कि इस लोक, एक मिनट, शालवत्य ने कहा था कि इस लोक है आश्रय, और उसके प्रति कहा कि नहीं, ये तुम्हारा जो है ना, शालवत्य ने कहा कि इस लोक है, तो उत्तर दिया कि अंतवत किलते सामा, तुम्हारा साम तो हाँ क्या है, अंत वाला हो गया, मतलब क्या विनाशी हो गया, क्योंकि इस लोक का भी नाश होता है,
जी।
है ना, इसलिए ये शाम का परम आश्रय ये लोक नहीं है। फिर कौन हो गए फिर, है ना, कि सर्वेषां लोका नाम का गति, फिर सभी लोगों का गति कौन है? उत्तर दे दिया कि आकाश, ये आकाश भूताकाश नहीं होगा, ये यहाँ पर कह रहे हैं, है ना। देखो ये बोलते हैं न च आकाश शब्द गौणोऽपि विलंबित प्रतिपत्ति। और जब शास्त्रीय दृष्टि से जब विचार करेंगे तो आकाश शब्द भी गौण नहीं है परमात्मा के लिए, आकाश शब्द मुख्य होता है परमात्मा के लिए, है ना। आकाश शब्द सुन रहे हो भाई?
जी।
हाँ, व्यवहार में आकाश शब्द का अर्थ भूताकाश मुख्य है, ठीक है, और परमात्मा गौण है।
कौन
आकाश शब्द का गौण अर्थ परमात्मा होने पर भी, है ना, होने पर भी आकाश शब्द परमात्मा को बोध करा देता है। ये तो लिखा यहाँ पर विलंबित प्रतिपत्ति, न च विलंबित प्रतिपत्ति, प्रतिपत्ति मतलब ज्ञान, है ना, जो शब्द अपने अर्थ का ज्ञान कराता है विलंब से, उसको कह के विलंबित प्रतिपत्ति। विलंबिता प्रतिपत्ति ही यस्य शब्दस्य, हाँ लेकिन ये आकाश शब्द का जब विचार करेंगे छांदोग्य के अनुसार तो ज्ञान होने में विलंब नहीं है। यदि भी आकाश शब्द का मुख्य अर्थ नहीं है परब्रह्म, फिर भी छांदोग्य में आकाश शब्द का अर्थ क्या है? परमात्मा ही है। ये विलंबित प्रतिपत्ति नहीं होती है। ऐसा लगाना, आकाश शब्द गौण अपि, आकाश शब्द का अर्थ परमात्मा में गौण होने पर भी परमात्मा का बोध कराना में कोई विलंब नहीं रखता है। विलंबित प्रतिपत्ति न च, ऐसा बोलते हैं, है ना। अरे भाई जैसे देख लो, बाकी प्रांत के लोगों को अरे विट्ठल बोलने से क्या लोग समझेंगे?
नहीं।
अरे क्या होता है विट्ठल? लेकिन महाराष्ट्र वाले को विट्ठल नाम सुनते ही बुद्धि में क्या आ जाएगा?
नारायण
भगवान आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे? हाँ, सबके बुद्धि में नहीं आता है। <laughs> इसी प्रकार आकाश शब्द सुनते ही सबके बुद्धि में परमात्मा नहीं आता है, लेकिन छांदोग्य का विचार करने वाले को आकाश शब्द सुनते ही असलोकस्य का गति आकाश इति उवाच, है ना। क्योंकि प्रश्न पूछा कि आश्रय के विषय में, उत्तर भी ऐसे ही होगा, इसलिए परमात्मा ही बुद्धि में आ जाएगा, ये भावार्थ है। ठीक है। हम्म। तत्र तत्र ब्रह्मणि आकाश शब्दस्य तत्पर्यायस्य च प्रयोग प्राचुर्यात्। आकाश शब्द का प्रयोग शास्त्र में बहुत जगह पर, है ना, ब्रह्म में किया गया है। और आकाश शब्द का जो परिचय पर्याय है, जैसे व्योमन, व्योमन शब्द का भी प्रयोग परमात्मा में किया गया। ये बोलते हैं यहाँ पर देखो, तत्र तत्र ब्रह्मणि आकाश शब्दस्य तत्पर्यायस्य, आकाश का पर्याय कौन? व्योमन शब्द इत्यादि। प्रयोग प्राचुर्य बहुत जगह पर प्रयोग किया गया है, है ना। इसलिए अत्यंत अभ्यासेनास्यापि, अत्यंत अभ्यास मतलब क्या? बार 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 परमात्मा के लिए आकाश शब्द का प्रयोग किया गया, व्योमन शब्द का प्रयोग किया गया बहुत जगह पर, समझ में ना? हाँ, इसलिए मुख्यवत प्रतिपत्तिर अविलंबना, जैसे परमात्मा शब्द का, जैसे ब्रह्म का <clears throat> शब्द से परमात्मा है, ब्रह्म है, आत्मा है, है ना, तो मुख्य शब्द से जैसे ज्ञान हो जाता है, इसी प्रकार आकाश शब्द से, व्योमन शब्द से भी परमात्मा ज्ञान होने में कोई विलंब नहीं है। इति दर्शनार्थम, इसी बात को दिखलाने के लिए ब्रह्मणि प्रयोग प्राचुर्यम वैदिकम निदर्शितम भाष्यकृता, इसलिए भाष्यकार ने इसी बात को निदर्शन कर दिया कि ब्रह्म में बहुत ऐसे वैदिक शब्दों का प्रयोग किया जा किया गया है। आकाश, व्योमन, अक्षर, व्यवहार में अक्षर कहने से क्या ले, वर्ण को अक्षर कहते हो, लेकिन शास्त्र में अक्षर कहने से परब्रह्म को, है कि नहीं? केवल ब्रह्म शब्द ही ब्रह्म को बोध कराएगा ऐसा नहीं, अन्य शब्द भी ब्रह्म को बोध कराता है। ये कह रहे हैं तत्रैव प्रथम अवगत अनुगुण्येन उत्तरं गृह्णीयते यत्र तत् अन्यथा कर्तुम शक्यम, यत्र तो न शक्यम तत्र उत्तर अनुगुण्येन एव प्रथमं नीयते इति वाक्य उपक्रमे अपीति। भाष्य में जो आया वाक्य उपक्रम आया ना, अंत में भाष्य में था वाक्य उपक्रमे अपि वर्तमानस्य आकाश शब्दस्य। देखो लिखते हैं तत्रैव प्रथम अवगत अनुगुण्येन उत्तरम नीयते, वहाँ पर उस जगह पर ही सबसे पहले जो निश्चित है प्रश्न के विषय में उसके अनुसार उत्तर को लिया जाता है, जहाँ पर तद अन्यथा कर्तुम शक्यम, उस प्रश्न को वहाँ अन्य रूप से ले सकते हैं, वहाँ पर ही ऐसा घटता है। और यत्र तो न शक्यम, जहाँ पर नहीं ले सकते ऐसा, वहाँ पर तत्र उत्तर अनुगुण्येन एव, उत्तर के अनुकूलता से ही प्रथमम नियते, प्रश्न को लेना चाहिए। इस अभिप्राय से भाष्यकार ने कहा वाक्य उपक्रमे अपि, भाष्य में था ना, वाक्य उपक्रमे अपि वर्तमानस्य आकाश शब्दस्य वाक्यशेषवशात् युक्ता ब्रह्म विषयत्व अवधारणा। इसका ऊपर कल थोड़ा प्रकाश डालेंगे। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति। शरणमहं प्रपद्ये। ओम शांति शांति शांति। शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शांति शांति शांति। किसी का म्यूट नहीं है देखिए।
म्यूट कीजिए ना विक्षेप हो रहा है।
तो हम लोग ये आकाश अधिकरण के ऊपर विचार कर लिए, पूरा हो गया था? हम्म म्यूट नहीं हो रहा है।
आप आप कल टीका वाला बोल रहे थे थोड़ा स्पष्ट करेंगे।
हाँ ठीक है। म्यूट नहीं हो रहा है ना किसका? था हम्म अच्छा तत्रैव प्रथम अवगता अनुगुण्येन उत्तरम नियते। तो इसमें भामती में लास्ट में एक पंक्ति थी, वही देखो। तत्रैव प्रथमा अवगता अनुगुण्येन उत्तरम नियते। वहाँ पर ही प्रथम अवगत प्रश्न में जो निश्चित अर्थ है है ना? प्रश्न उसके अनुसार ही म्यूट नहीं है ना? म्यूट क्यों नहीं हो रहा है?
मन्ना जी आप प्लीज म्यूट कीजिए।
हम्म। <clears throat> तो देखो, तत्रैव च प्रथमा अवगता अनुगुण्येन उत्तरम नियते। वहाँ पर ही जो प्रथम अवगत होता है प्रश्न, ठीक है, तो प्रश्न उसके अनुसार ही उत्तर को लिया जाता है वहाँ पर, तत्रैव वहाँ पर, यत्र तत् अन्यथा कर्तुम शक्यम, जहाँ पर उत्तर को अन्य रूप से लिया जा सकता है वहाँ पर तो ऐसा अर्थ किया जाता है। यत्र तो न शक्यम, जहाँ पर ऐसा नहीं कर सकते, है ना, तत्र उत्तर अनुगुण्येन एव प्रथमं नियते, उत्तर के अनुसार ही प्रश्न को ऐसा समझा जाता है। जैसे यहाँ पर आया, क्योंकि सर्व सर्वलोकस्य का गति है ना? ऐसा कहा ना? सभी लोगों की क्या गति है? ऐसा प्रश्न पूछा था। अस्य लोकस्य का गति? अस्य लोकस्य का गति? इस लोक की क्या गति है? है ना? तो उत्तर क्या दिया? आकाश इति होवाच। और आकाश कौन है? सबसे ज्यायान है, सबका परायण है। तो सबका परायण कौन? भूताकाश होगा क्या?
परमात्मा नहीं
भूताकाश नहीं होगा। सबसे श्रेष्ठ तो भूताकाश नहीं होगा, है कि नहीं? हाँ। तो और सर्वाणी भूतानी बोल दिया, सभी भूतों का लय तो भूताकाश में होगा नहीं, है कि नहीं? इसलिए उत्तर के अनुसार प्रश्न को वो ऐसे ही लेना पड़ेगा। अस्य लोकस्य क्या गति से वहाँ पर जो प्रश्न में जो लोक शब्द आया, उस लोक शब्द का संकोच नहीं करना है, संपूर्ण प्रपंच को ही लेना चाहिए, ये तात्पर्य है। ठीक है राजू, आप पकड़ में आया?
हाँ महाराज, ठीक है।
हाँ हाँ। तो इसीलिए अस्य लोकस्य का गति प्रश्न हुआ और उत्तर दिया गया कि हाँ आकाश इति होवाच, वो आकाश भूताकाश नहीं है, वो परमात्मा है। इसलिए परमात्मा की दृष्टि से ही उपासना करनी चाहिए। कहाँ पर? उद्गीत अवयव ओमकार में। ये छांदोग्य में आया, उद्गीत ब्राह्मण में आया सबसे पहले, ठीक है ना? <clears throat> ये उद्गीत ऐसा आ गया कि लोगों को समझ में नहीं आता छांदोग्य में कि उद्गीत क्या है, है ना? हम्म। जो लगातार पढ़े उनको समझ में नहीं आता उद्गीत, और वो जहाँ पर ज्ञान जगह वगैरह होता है वहाँ पर नया आदमी को <laughs> कैसे पकड़ में आया कि उद्गीत क्या है। <laughs> ठीक है, आगे बढ़ा जाए। ये अधिकरण पूरा हो गया अभी, आकाश अधिकरण। आगे देखो प्राण अधिकरण। अभी अधिकरण का नाम क्या है? प्राण अधिकरण।
प्राण
ये भी छांदोग्य का ही है। <laughs> छांदोग्य का है। तो आकाश के बाद प्राण आता है, वहाँ यहाँ पर ही प्राण के विषय में विचार आता है, है ना? तो सबसे पहले तो हम भाष्य लेंगे, तब आप लोगों को पकड़ में आएगा, बाद में मंत्र लेंगे, थोड़ा भाष्य हम ले लेंगे।
आपने जो सूत्र भेजा था अधिकरण सार वो पहले पढ़ाते हैं ना आप?
नहीं नहीं, उसको भी बाद में लेंगे, थोड़ा सा एक दो पंक्ति भाष्य में लेंगे, फिर उसको लेंगे। <clears throat> तो उद्गीत उद्गीत ब्राह्मण, उद्गीत प्रकरण है ना? तो उद्गीत मतलब उद्गीत प्रकरण में ये आता है आगे, प्रस्तोत्तर या देवता प्रस्तावम अन्वयत्ता इति उपक्रम्य श्रूयते। ये यहाँ पर आया नारायण, जैसे प्रस्तुता है ना, हाँ प्रस्तुता यज्ञ सब कर रहे थे वो प्रस्तुता लोग, है ना, ऋत्विज विशेष हो गया प्रस्तुता, है ना, तो वो नहीं जानता था। ये जो प्रस्ताव एक भाग है, जैसे उद्गीत एक शाम का भाग है, उसी प्रकार प्रस्ताव भी एक शाम का भाग, सुनते हो भाई, ऐसा है। सामवेदीय हाँ, जो गान विशेष होता है उसको कहते हैं साम, गायन करते हैं ना, उसमें एक उद्गीत भाग जैसे आता है, उसी प्रकार प्रस्ताव एक भाग है, प्रस्ताव एक भाग होता है, उसमें एक देवता होते हैं। सभी मंत्रों में देवता होते हैं कि नहीं? हैं? तो या देवता, उस देवता जो अन्यायत्ता है, प्रतिष्ठित है, कहाँ पर? प्रस्ताव भाग में। हाँ, उसको क्या तुम जानते हो? वो उशस्ति बोल दिया, उशस्ति चक्रण है ना, छांदों की माता है, हम्म, उशस्ति चक्रण। तो वहाँ पर क्या है कि जो है आ, बहुत दुर्भिक्ष हुआ जिस राज्य में रहता था, हाँ, अन्न का दुर्भिक्ष हुआ, कुछ खाने को नहीं मिला, दूसरे राज्य में चले गए। ऐसे गांव में गया कि वहाँ पर क्या हाथी चलाने वाले थे, महावत लोग थे। <laughs> हाँ, पत्नी से कहा कि भिक्षा के लिए मैं जाऊं, सच में ना, आ गया तो कुछ मिला नहीं, कुछ दुर्भिक्ष पड़ा है। तो एक आदमी खा रहा है, कौन खा रहा है? महावत खा रहा है, ठीक है, बोले मुझे भी थोड़ा सा दे दो, भिक्षा मांग रहा है, और क्या करेगा वो? हाँ, वो सोच में पड़ गया। फिर उसके थाली में जो था, जो जितना बना था सब सारा ही डाल दिया वो थाली में ही, उनकी पत्नी। <laughs> समझ में ना, है ना? हाँ, और उनकी पत्नी कैसी थी, जो भिक्षा ले गया ना उशस्ती, वो कम वयस्क वाली थी वो, ठीक है ना। तो फिर क्या हुआ कि जो है हाँ, भिक्षा मांगी वो महावत से, महावत भी सोचने पड़े कैसे दूँ इसको। उसने कहा मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, जो भी था सब पत्नी मेरे थाली में डाल दिया, ये झूठा है, कैसे दूँ तुमको। बोले जो भी हो दे दीजिए आप, है ना, इसे कोई अशुद्ध नहीं होगा, कोई दोष नहीं होगा, उसने कहा, ठीक है ना। तो उसने कहा ठीक है ले लो।
वो भोजन भी दिया, भोजन के साथ क्या देना चाहिए? जल भी देना चाहिए, जल भी देना चाहिए। बोला नहीं जल नहीं लूँगा। कौन? उशस्ति। उशस्ति मना कर दिया, जल नहीं लूँगा। हाँ, वो अन्न भी कौन सा था? उड़द, उड़द।
उड़ा
और उड़द को सबसे निकृष्ट माना जाता है भोजन में, उड़द को, है कि नहीं? और उड़द भी दे रहा है, है ना? अच्छा, खाने के लिए उड़द, वो तो मना कर दिया, जल नहीं ले सकता हूँ, अन्न तो लूँगा। और जो है महावत जो सोच में पड़ गया, क्यों? हाँ, कि उड़द लेने से दोष नहीं है, जल लेने से दोष क्यों है? उशस्ति ने कहा, उसके ऊपर बहुत विचार है छांदोग्य में, भाष्य में भी बहुत विचार है, बहुत विचार है, उसको सुन लीजिए, है ना? छांदोग्य। तो उसमें क्या है, उशस्ति ने कहा देखो ये जल तो अन्यत्र ही मिल जाएगा और अन्न तो नहीं मिलेगा, अन्न नहीं लेगा तो मेरा प्राण चला जाएगा, मेरा प्राण चला जाएगा, है ना। इसलिए झूठा होने पर भी यदि प्राण जाता हो जिस समय, उसमें लेने पर भी कोई दोष नहीं है, झूठा अन्न लेने पर भी कोई दोष नहीं है, इसलिए मुझे दीजिए कहा। वहाँ पर छांदोग्य में ये विचार है, तब तो कोई भी झूठा अन्न खा लेगा, फिर कोई दोष नहीं है। तो वहाँ पर विचार आया नहीं, ऐसा नहीं, छांदोग्य में वहाँ पर बड़ा सुंदर, यदि झूठा अन्न लेने पर भी यदि आपकी प्राण की रक्षा होती हो, है ना, ऐसे अंतिम समय में नहीं लेंगे तो प्राण छूट जाएगा, तो वहाँ पर ले सकते हो। लेकिन कौन ले सकते? कोई भी लेगा ऐसा नहीं है, है ना। उस अन्न को लेने से, झूठा अन्न होने पर भी उस अन्न को लेने से यदि आप दूसरे का उपकार कर सकते हो, क्या
दूसरे का उपकार।
अपने शरीर से दूसरे का उपकार होता हो, अपना भी उपकार होता हो, कल्याण, अपने का भी कल्याण होता हो और क्या है, दूसरे का भी कल्याण होता हो, ऐसे ऐसे व्यक्ति ही और उसी समय में ही लेना चाहिए।
दूसरे का भी।
ऐसा नहीं कि उस हस्ते लिया तो हम भी ले लेंगे, ऐसा नहीं है, ये विचार है। और ऐसा भी नहीं ज्ञान हुआ नहीं, अपना कल्याण हुआ नहीं और अभिमान कर लिया, ऐसे भी तो होता है आजकल बहुत। थोड़ा सा दो शब्द पढ़ लिया, ब्रह्म सत्यम जगत में था, ऐसा मुझे ज्ञान हो गया, है ना। वहाँ पर भी छांदोग्य में आया, आनंदगिरी कहते ऐसे नहीं, ज्ञान का अभिमान, ज्ञान हुआ नहीं और ज्ञान का अभिमान हो गया, अरे मैं जो भी करता हूँ चलता है, उनको घोर नरक में जाना पड़ता है। वहाँ पर भाष्य देखिएगा आप लोग, शंकर भाष्य में क्या
घोर नरक में जाना।
आप समझ में ज्ञान हुआ नहीं, ज्ञान का अभिमान कर लिया और हाँ स्वतंत्र आचरण करने लगा। कल जो पंचदशी में आप सुन रहे थे ना, वो इसी का संबंध आ गया। ज्ञान हुआ नहीं, ज्ञान का अभिमान हो गया। और वही व्यक्ति यदि स्वच्छंद आचरण करे, क्या करे?
स्वच्छंद।
हाँ उनका कल्याण नहीं होता है, बहुत दोष होता है। आप शांकरवासी आप लोग देख सकते हो छांदोग्य में, एकदम स्पष्ट है वहाँ पर। समझ में है कि नहीं? इसलिए कौन उच्चिष्ट अन्न लेगा? उच्चिष्ट अन्न वही ले सकता है है ना? व्यक्ति वही हो जिसका प्राण रहने से कल्याण होता हो, अपने का भी कल्याण होता हो, दूसरे का भी कल्याण कर कर सकता हो, और और उसका यदि अंतिम समय आता हो, अन्न न लेने पर प्राण छूट जाता हो, ऐसी स्थिति में क्या लेना चाहिए? अन्न ले सकता है, उच्छिष्ट अन्न भी ले सकता है, कोई दोष नहीं होगा। ठीक है ना? ऐसा होता है।
बालाजी
हाँ।
ये जो शीत प्रसाद लेने की परंपरा है
क्या जी?
शीत प्रसाद लेते हैं ना गुरु का
क्या शीत प्रसाद?
अरे वो भोजन कर लिए फिर इसके बाद जो वो पाते हैं छूट गया तो वो उसको जो ग्रहण करता है वो उसको कहते हैं शीत प्रसाद हमारे
अच्छा समझ गया समझ समझ गया।
वेदांत।
हाँ वो तो वो परमात्मा की दृष्टि से लेते हैं। इस पर अगर भावना हो तो दोष नहीं होगा। गुरु में यदि परमात्मा की बुद्धि लेते हो, करते हो, है ना, तब तो दोष नहीं है उसमें उसमें दोष नहीं होता है। <clears throat> उनकी दृष्टि यदि ऐसी हो तो है ना, ऐसा है। वो यदि आग्रह है भक्त का, समझ में कि नहीं? हाँ, तो कोई दोष नहीं है। लेकिन देखा जाए तो ये भी उतना अनुकूल नहीं होता है, क्योंकि जो अन्न ग्रहण करता है, हाँ कोई मांगा मान लीजिए थोड़ा ऐसे दे दिया वो वो छोड़ता नहीं। कौन? महापुरुष जो थाली में वो छोड़ता नहीं है, वो छोड़ने का नियम नहीं है। क्या? जितना हम थाली में लिए हो पूरा लेने का नियम है। उसमें कोई मांग रहा है, मान लीजिए महाराज थोड़ा सा प्रसाद दे दीजिए, हाँ उसकी यदि इसी प्रकार निष्ठा है, उनमें यदि परमात्मा की बुद्धि करता है किसमें, गुरु में, तो उसमें कोई दोष नहीं होता है। <clears throat> चलो अच्छा भैया, ये है प्रस्ताव। वो उशस्ति, ठीक है ना। हाँ, फिर अन्न लिया, उच्चिष्ट अन्न को लिया, और उनको पत, उनके उस समय क्या ना, उनकी पत्नी तो छोटी उम्र की थी ना, बड़ी चंचल थी, कम उम्र वाली तो चंचल होती है। उसमें उनको कुछ मिल गया तो खा लिया था वो, कौन? <laughs> उनकी पत्नी।
यदि पति से पहले नहीं खाना चाहिए, लेकिन चंचल थे वो खा लिया वो। हाँ जो है इसको तो अन्न ले लो, पत्नी से कहा। वो तो पा चुकी थी, अन्न को रख लिया वो। कौन रख लिया? उनकी पत्नी रख लिया, है ना? वो खा चुकी थी इसलिए रख लिया। पति के आज्ञा मानना चाहिए। फिर अगले दिन जाना था उनको, किसको? उस अस्थि को। हाँ पत्नी से कहा कि जो अन्न रखा था वो अन्न मिलेगा, कोई अन्न को मैं पा लूँ और मैं जाऊँ फिर। कहाँ जाओ? राजा के पास जाता हूँ। और राजा बहुत बड़ा यज्ञ कर रहा है और मैं जाऊँगा तो मुझे तो ज़रूर बुलाएगा, मुझे तो ज़रूर राजा बुलाएगा यज्ञ के लिए, और उससे कुछ धन प्राप्त होगा, इससे हमारे शरीर की जीविका, शरीर है ना, जीवन चलेगा। ऐसा सोचकर वो अन्न कुछ मांगा। किससे मांगा? वो जो झूठा अन्न रखा था स्वयं खा लिया उस अस्थि, और थोड़ा उनको पत्नी को दे दिया, पत्नी खा चुके थे, अब पत्नी रख दिया था रात में ही। हाँ तो कितना वहाँ पर दो बार हो गए। एक तो वो खा चुका था, कौन? महावत, और स्वयं खाया, दो बार हो गया कि नहीं झूठा, और बासी भी हो गया। <laughs> है कि नहीं? उसको खा करके वो चला गया। कौन? उस अस्थि चला गया राजा के पास। और राजा के पास गया, जहाँ पर यज्ञ कर रहे थे वहाँ पर चुपचाप बैठ गया। विद्वान तो चुपचाप बैठता है ना, बोलता नहीं, है ना। जब यज्ञ कर रहे थे और यज्ञ करने वाले को वो पता ही नहीं ये प्रस्ताव भाव का देवता कौन है। वो पूछा इस देवता कौन है इसमें, जो प्रस्ताव का जो पा, पाठ कर रहे हो, प्रस्ताव भाग शाम का, इसमें अनुगत देवता कौन है, ऐसा पूछा वो। हाँ, वो जानता ही नहीं था वो। <laughs> ये कह रहे हैं यहाँ पर देखो, इति उपक्रम्य प्रस्तुतरिया देवता प्रस्ताव अन्वयता इति उपक्रम्य श्रूयते। ये मंत्र है, सुना जाता है। तो क्या प्रश्न पूछा? कतमा सा देवता, वो देवता कौन है? समझ में कि नहीं? वो तो नहीं जानता ना, वो नहीं जानता था कौन प्रस्तुता। तो, तो बोला नहीं जानते हो तो तुम्हारा मुर्दा गिर जाएगा क्या?
मुर्दा
हाँ ऐसा बोल दिया वो। हैं, शाम का देवता कौन है तुम जानते नहीं हो, पाठ करते हो। यदि किसी विद्वान के सामने यदि पाठ करोगे, सुनो ठीक से, हैं, विद्वान के सामने यदि पाठ करोगे न जानते हुए, और वो यदि विद्वान बोल देगा तुमको, तुम जानते नहीं हो, तुम्हारा मुर्दा गिर जाएगा, तो तुम्हारा मुर्दा गिर जाएगा। किसने कहा? उस हस्ती। तात्पर्य क्या निकला?
तात्पर्य ये निकले, परंपरा हमारी बड़ा बड़ी सुंदर है परंपरा। भावार्थ ये है, कोई भी बोलेगा तो मुर्दा गिर जाएगा, तो मुर्दा गिर जाएगा क्या?
नहीं।
जैसे दो मैया लड़ाई करते ना गाँव में, तुम्हारा बेटा मर जाए, ये बोलेगा तुम्हारा बेटा मर जाए, तो कोई बेटा नहीं मरता है। <laughs> कोई विद्वान हो, समर्थ हो, है ना, महापुरुष हो, बोल लेगा तो मुर्दा गिर जाएगा वो। ये तात्पर्य। दूसरा तात्पर्य क्या है, इसका मतलब बहुत सारे लोग पाठ करते हैं, सामगान करते हैं, लेकिन देवता पता नहीं इसके देवता कौन है। बहुत लोग मंत्र जप करते हैं, मंत्र के देवता कौन है, ऋषि कौन है पता नहीं, तो उनको दोष लगेगा, है ना। दोष वहाँ पर नहीं लगता है। यदि आसपास कोई आ, कोई विद्वान नहीं है, महापुरुष नहीं है, आपके सामने नहीं है कोई, सुन में, वहाँ पर तो मंत्र के देवता को न जानने पर भी मंत्र का अनुष्ठान कर सकते हो, समझ में कि नहीं है? इसलिए अविद्वान का भी कर्म में अधिकार है, ये शास्त्र में विचार आया। क्या?
अविद्वान के शास्त्र में
हाँ, मंत्र के देवता ऋषि आदि न होने पर भी उस मंत्र का अनुष्ठान आप कर सकते हो, कोई विरोध नहीं है, है ना। लेकिन यदि सामने वाला कोई विद्वान हो, जानकार हो, है कि नहीं, और उससे आपने पूछा नहीं कुछ, क्या
उससे नहीं पूछा।
नहीं पूछा है, आप आपके अथवा गुरु ने आपको मंत्र दिया है, मंत्र आपको दिया है, हाँ, आपको ज्ञान भी है, मान लीजिए, क्या मंत्र देवता है, ऋषि है, और उसको उसका स्मरण नहीं किया आपने, अतः भूल गए आपने, तो पूछो ना फिर दोबारा, फिर तब तो दोष लगता है।
ज्ञान भी है।
इसलिए हमारी परंपरा है, कोई भी शुभ कर्म करते हो और उस कर्म का ज्ञान आपको नहीं है, देवता आदि का ज्ञान नहीं है, ऋषियों का ज्ञान नहीं है, कैसे करना चाहिए आपको ज्ञान नहीं है, तो आप अविद्वान हो गए, है ना। ठीक है, हाँ, अविद्वान होने पर भी कर्म कर सकते हो, आपको श्रद्धा से फल मिलेगा। लेकिन सामने वाला जो कोई विद्वान है, जानकार है, और आपको ये भी पता है कि ये विद्वान है, और उसकी आपने आज्ञा नहीं लिया, उससे आपने ज्ञान नहीं लिया और कर्म करते हो, तब तो महान दोष होता है। ये परंपरा हमारे यहाँ है कि नहीं। इसलिए हमारे विद्वानों की सभा में भी ऐसी होती है, कोई विषय रखा गया, मान लो विषय रखा गया बोलने बोलने के लिए, और कोई हमारे सामने कोई विद्वान है, है कि नहीं, उनसे आज्ञा लेनी पड़ती है। क्या लेनी पड़ती है?
आज्ञा लेनी पड़ेगी।
ये सभा में अध्यक्ष रखते कि नहीं, आजकल तो किसी को भी अध्यक्ष बना देते हैं, अनपढ़ को भी अध्यक्ष बना देते हैं। अनपढ़ मतलब क्या है?
हाँ कोई पद प्रतिष्ठा हो, बहुत पद में हो, बहुत बड़ा मल्लेश्वर हो, ओ हो ओ हो, उसके बाद कौन सी विद्या उससे कोई लेना देना नहीं आजकल। बहुत बड़ा पद में हो तो उसको बना दो अध्यक्ष सभा का, ये नियम नहीं होता है। जो विषय रखा जाता है उस विषय के ऊपर जो विद्वान हो, क्या हो, पद प्रतिष्ठा से कोई लेना देना नहीं, उस विषय के ऊपर क्या हो, विद्वान हो, तपस्वी हो, ऐसे व्यक्ति को रखा जाता है सभा का अध्यक्ष, है कि नहीं।
विद्वान।
और उसकी आज्ञा से, अनुमति से फिर विचार प्रारंभ होता है। ये परंपरा मेरे सनातन परंपरा में, समझ में कि नहीं है, है ना। और उसकी आज्ञा आपने जो नहीं लिया, सभा का अध्यक्ष है, विद्वान है, है ना, उसकी आज्ञा न लेकर के यदि आप बोलते हो तब तो आपको बहुत दोष लगता है। ये हमारी सनातन परंपरा है, जैसे छांदोग्य में है, ठीक है ना। हाँ, पकड़ में आ रहा है ये राजू, हम्म, ऐसा ये परंपरा होती है।
हाँ महाराज जी समझ रहा हूँ।
ठीक इसी प्रकार उशस्ति विद्वान था भाई, है ना, और उसकी आज्ञा न लेकर ये कर रहे थे, तब ये बोल दिया तुम जानते नहीं हो प्रस्ताव के देवता कौन है, आज तुम जो है कर्म करने लगे हो। यदि कोई बोल देता तुमको मेरे मेरे स्थान पर, क्या बोल देता है कि तुम्हारा मुर्दा गिर जाएगा, प्रशस्ता प्रस्तुता, तब तो गिर जाता। इसलिए सावधान। वो डर गया, वो कौन, प्रस्तुता। <laughs> फिर पूछा वो कि देवता कौन है, भगवान आप ही बताओ, है ना। तो ये पूछा यहाँ पर देखो, कतमा सा देवता इति, उत्तर दिया प्राणो इति होवाच। वो प्राण है, वो प्राण है, वो देवता प्राण है, प्राण इति होवाच। बोले प्राण कौन है? हाँ, ये जो पंचवृत्त्यात्मक जो प्राण है, है ना, प्राण अपान समान, ये प्राण है कि और कोई प्राण है? <laughs> क्योंकि शास्त्र में तो हाँ जो परमात्मा के लिए भी प्राण शब्द का प्रयोग किया गया, प्राणमंदनम ही सौम्य मना, प्राणस्य प्राण कहा गया परमात्मा को, है ना। एक तो पंचवृत्त्यात्मक प्राण हो गया, उसको जो चलाने वाला जो है उसको भी प्राण बोल दिया, जैसे मनुष्य मना, भगवान को क्या कह दिया, परमात्मा को मन का मन बोल दिया। इसी प्रकार परमात्मा को प्राण का प्राण बोल दिया। इसका मतलब कितना प्राण हुए? दो प्राण हुए कि एक प्राण हुए?
दो प्राण
दो प्राण हुआ ना। प्राणस्य प्राण, प्राण का प्राण, तो पहला प्राण दूसरा है, हाँ, और उत्तर वाला दूसरा है।
प्राण दूसरा।
ये जो प्राण शब्द का प्रयोग दोनों में होता है, इसलिए कौन है वो प्राण देवता, ठीक है ना। तो इसलिए विचार आता है।
तो पूर्व पक्षी कह देगा पंचवृत्त्यात्मक प्राण। और सिद्धांति बोलेगा नहीं, वो परमात्मा है। परमात्मा ही वो देवता है वहाँ पर। ठीक है ना? वही अधिष्ठाता है। तब आप लोगों को समझ में आएगा। अब अधिकरण सारा देखो, जो भेजा हो ना व्हाट्सएप में, उसको देखिएगा। मुखस्थो वायुरीशो वा।
मुखस्थो वायुरीशो वा।
प्राणा प्रस्ताव देवता।
प्राणप्रस्तावदेवता।
वायुर्भवे तत्र सुप्तौ।
वायुर्भवेत्तत्र सुप्तौ।
भूतसारेन्द्रियक्षयात्।
भूतसारेन्द्रियक्षयात्।
बोलिए यहाँ तक।
मुखस्थो वायुरीशो वा प्राणप्रस्तावदेवता।
वायुरीशो वा।
वायुर्भवेत्तत्र सुप्तौ भूतसारेन्द्रियक्षयात्।
हाँ। कहते हैं कि देखो, ये जो प्रस्ताव देवता, प्रस्ताव हो गया साम साम भाग, ठीक है ना? उसके देवता कौन है? प्राण शब्द आया ना? प्रस्ताव देवता प्राण हो मुखस्थ वायु हो ईशो वा, जो मुख में चलने वाला जो वायु है, ठीक है ना? वही है प्राण कि जो है ईशा है, ईशा मतलब परमात्मा है, ये हो गया संशय, ठीक है? इस अधिकरण का विषय हो गया छांदोग्य श्रुति, कतमा सा देवता, प्राण इति होवाच, ये हो गया विषय। और संशय हो गया कौन? पंचवृत्त्यात्मक जो मुख में रहने वाला प्राण, शरीर में चलने वाला, वही है कि जो है कौन? परमात्मा है। और बोलता है वो पूर्व पक्ष है, बोलते हैं अरे वायु ले लो और क्या है, तत्र वायुर्भवे, है ना? मतलब प्राण के प्रसंग में तो वायु है, वो वायु है, वायु को लेना चाहिए। क्यों लेना चाहिए? सुप्तो भूता सारेंद्रिय क्षया। अरे भाई भूतों का लय हो जाता है कि नहीं सुषुप्ति में? क्या सभी भूतों का लय हो जाता है? भूतों का लय कैसे हो जाएगा? पृथ्वी जल तेज वायु आकाश का लय होता है क्या सुषुप्ति में? वो तो होता नहीं। अरे नहीं, भूतों का लय ना होने पर भी भूतों का सार क्या है मालूम है? भूतों का सार क्या है? भूतों का सार है इंद्रिय को कहा गया। अरे इंद्रिय की उत्पत्ति होती है ना कहाँ से? पंच महाभूत से। और पंचीकृत पंच महाभूत से तो इंद्रिय की उत्पत्ति है। इसलिए भूतों का सार कौन हो गया? इंद्रिय। अरे इंद्रिय का लय हो जाता है कहाँ पर? प्राण में, सुषुप्ति में। प्राण चलता है कि नहीं? इंद्रिय चलती है क्या? क्या इंद्रिय ऐसे ही पड़ी रहती है वो वो कहाँ चलती है? वो प्राणी चलता रहता है। इसलिए भूतों का सार जो इंद्रिय है, इंद्रिय का लय हो जाता है प्राण में। ये सबका लय का स्थान प्राण हो गया कि नहीं? इसलिए प्राण को ही ले लो और क्या। <clears throat> तो उत्तर देंगे, ऐसा नहीं। द्वितीय श्लोक उत्तर है। संकोचोक्ष परत्वे।
संकोच
हम्म
देखते हैं।
द्वितीय श्लोक नहीं है।
संकोचोक्षपरत्वे
संकोचोक्ष परत्वे
संकोचोक्षपरत्वे
स्यात् सर्व स्यात् हो जाएगा। संकोचोक्ष परत्वे स्यात्
संकोचोक्ष्वपरत्वे स्यात्।
सर्वभूतलय श्रुतेः।
सर्वभूतलयश्रुतेः।
आकाश शब्दवत् प्राण
आकाशशब्दवत् प्राण।
शब्दस्तेनेश वाचकः।
शब्दस्तेनेश वाचकः।
हम्म
सङ्कोचोप सङ्कोचोक्षपरत्वे स्यात् सर्वभूतलयश्रुतेः।
हम्म।
आकाशशब्दवत् प्राण शब्दस्तेनेश वाचकः।
देखो, अब ये छांदोग्य श्रुति पढ़ रहे थे ना, प्राण इति होवाच के बाद क्या है? सर्वाणि हवा इमानि भूतानि प्राणम एव अभिसमिसन्ति। देखो, सभी भूतों का लय प्राण में हो जाता है। और वहाँ पे सभी भूतों से पूर्व पक्षी इंद्रिय को लिया, सुषुप्त में इंद्रियों का लय हो जाता है प्राण में। प्राण तो चलता रहता है ना। तो संकोच कर दिया ना, भूतों का अर्थ क्या लिया पूर्व पक्षी ने? भूतों का सार जो इंद्रियाँ हैं उसको लिया। कोई ऐसा संकोच अर्थ क्यों करते हो भूत शब्द का? संकोच अक्ष परत्वे स्यात्, है ना। भूत का अर्थ इंद्रिय करने पर भूत शब्द संकुचित हो गया ना, लेकिन ये ठीक नहीं। सर्वभूत लय श्रुते, सभी भूतों का लय कहा गया परमात्मा में, उसी प्राण में। सभी भूतों का लय प्राण में होगा क्या? सभी भूतों का लय प्राण में होगा? नहीं, सभी भूतों का लय तो परब्रह्म परमात्मा ही इस जगत का उपादान है, प्राण जगत का उपादान नहीं है। इसलिए सभी भूतों का लय जिसमें है वही प्राण कहा गया। समझ में आ गया नहीं आया? हाँ, आप उसको प्राण क्यों कहते हो फिर? अरे प्राण को चलाता है इसलिए प्राण बोल दिया। क्या?
प्राण को चलाता
<laughs> प्राण को चलाने वाले को प्राण बोल दिया है कि नहीं? हाँ, क्या बोलो
भगवद गीता में जो आया अहम वैश्वानरो भूत्वा प्रा, प्राणिनाम देह तो वैश्वानर जो है।
हम्म वो भी परमात्मा है।
हाँ वो परमात्मा है।
परमात्मा ही है वो। <clears throat> इसलिए तो परमात्मा दृष्टि से आहुति डालते हैं ना भोजन के समय, है ना? चलो। अच्छा सर्वभूतालय श्रुते, जैसे पूर्व अधिकरण आकाश अधिकरण था ना तो आकाश शब्द का क्या था? भूताकाश है क्या? नहीं, परमात्मा। इसी प्रकार से यहाँ पर ही प्राण शब्द का अर्थ परमात्मा लेना चाहिए। भूताकाश जैसे उपास्य नहीं है, ये पंचवृत्त्यात्मक जो प्राण वो भी उपास्य नहीं है, है ना? इसलिए कह रहे हैं देखो, आकाश शब्दवत प्राण शब्द, आकाश शब्द जैसे परमात्मा का वाचक है, यहाँ पर भी प्राण शब्द भी परमात्मा का वाचक है, तेना ईशवाचक। इसलिए है ना, प्रस्तावक देवता अनुष्ठाता वो परमात्मा है, है ना, वो तुम्हारा पंचवृत्त्यात्मक प्राण नहीं है। इसके ऊपर विचार कल करते हैं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णम।